जैहिन प्यारे बिच्चों स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारत्वस क्लासेज में तो प्यारे बिच्चों कल 23 सितंबर 2023 को क्लास 8 का गणित एवं हिंदी का विकली टेस्ट लिया जाएगा और इस वीडियो में हम लोग करेंगे गणित के most important question जो आपकी exam point of view से very very important है एकदम unique question है बच्चा चली start करते हैं आप सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए आपको बहुत ही जादा लाब होने वाला है तो जल्दी से इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए अपने दोस्तों को और भारतोच लाजिस पनना है तो subscribe कर लीजिए पहला प्रशन आप सभी से पूछा गया है पजपन square minus 5 square का सही मान क्या है यहाँ पे हमें a square minus b square वाले सुदर से करना है a square minus b square क्या होता है a जोड b a घटा b है ना यही होता है बस इसी सुदर से हम करेंगे यहाँ पे हम 55 को a मान लेते हैं और 5 को b मान लेते हैं तो एक बार 55 जोड 5 होगा गुना 55 घटा 5 यही होगा 55 में 5 को जोड़ेंगे तो होगा 60 गुना 55 में से 5 घटाएंगे तो आएगा 50 अब गुना कीज़े 6 पचा 30 हो गया और यहाँ 2 0 यानी 3000 विकल्प सी सही है जब भी आपको इस परकार का प्रस्णा है तो आप इसी सुदर से कीज़े बिच्चों बहुत यहाँसानी से हल हो जाएगा दूसरा प्रस्ण दे रखे हैं 5 x square माइनस 2 x प्लस एक किस परकार का बिच्चे वेंज़क है तो यहाँ पर देख लीज़े एक या हो गया एक या हो गया तो एक दो तीन त्री पदी है यहाँ किस परकार का बिजय वेंजक है त्री पदी एक पदी की बात किया जाए तो यहाँ पे दो एक्स हो सकता है उसके बाद थ्री वाई हो सकता है यानि एक ही पद होगा दो इपदी की बात की जाए तो दो एक्स जोड एक होगा फिर दो एक्स स्क्वार जोड वाई ऐसे हो सकता है दो पद होंके तिसरा प्रश्ण यहां पर करेंगे तो तिसरा प्रश्ण दे रखा है यदि x बराबर 3 और y बराबर 5 है तो x square प्लस y square का 5 क्या होगा यानि इस bj वेंजग में आपको x का मान 3 लेना है y का मान 5 लेना है और इसे हल कर देना है चलिए हल करते है bj वेंजग दे रखा x square जोड y square x के जगा में क्या रखेंगे 3 तो 3 का square जोड y, y के जगा में क्या रखेंगे 5 तो 5 का square 3 का square क्या होगा 3 तिया 9 हो जाएगा 5 का square क्या होगा 25 होगा जोड ये 25 और 9 कितना होगा 34 ठीक है 34 विकल्प B में सही है प्यारे बच्चों आप लोगों ने अभी तक हमारे ओफिसियल टेलीग्राम चैनल को नहीं जोइन किया तुसे जोइन कर लीजे बच्चा भारत वर्ष क्लासेस वहाँ पे आपको इस सभी की पीडिये भी अप्लोड मिल जाएगी आप वहाँ पे जरूर जोइन किजी बच्चा टेलीग्राम चैनल को प्रसन संक्या 4 ते रखा है माइनस 8 एकस वाई का संख्यात्मक क्या है संख्या आप बताना है संख्यात्मक गुणांक बताना है कि यहाँ पे संख्यात्मक क्या होगा माइनस 8 8, 1 सुने तो यहाँ पे जो माइनस 8 है वहाँ संख्यात्मक गुणांक यहां एक अच्या अर्पद है 107 गुने 93 का सही मान क्या होगा इसे भी हम लोग A square minus B square वाली सूत्र से ही करेंगे देखी हम लोग 107 को लिख सकते हैं 107 लिख सकते हैं 93 को लिख सकते हैं 100 घटा 7 ठीक है? यहाँ पे 100 A है और 7 B है A square minus B square होता है A plus B A minus B उसी रूप में यहाँ दे रखा है अब इसके आगे हम कर लेते हैं क्या होता है A square minus B square यानि 100 का square minus 7 का square 100 का square कितना होगा? 10,000 और यहाँ 7 का square क्या होगा? 49 29,000 में 49 घटाएंगे तो 9,951 विकल्प A सही है क्या बच्चों विकल्प A बिल्कु सही उतर है प्रस्न संक्याँ छठा दे रखा है A square minus B square का विश्तरी तरूप क्या होगा? A plus B गुना A minus B A, जोड B, घटा C A B, minus B, C minus C A, या इन में से कोई नहीं तो हमने इसे अभी देखा A square minus B square का युश्तरी तरूप होता है A plus B और A minus B ठीक है? सात्वा प्रस्न कोद करिए सात्वा प्रस्न दे रखा है A को 3A जोड B से गुना करने पर क्या होगा? यानि एक पदी, यहाँ पर जो एक पदी वेंजक उसे दूइ पदी से गुना करना है देखिए A को ऐसे लिख लीजे हमें गुना किसे करनी है? 3A जोड B से करनी है ठीक है? ऐसा ही गुना करनी है तो चलिए करते हैं सबसे पहले A की गुना यहाँ पर इससे करते हैं तो 3 का 3 होगा A और A A स्क्वायर हो जाएगा प्लस A और A की गुना B से करेंगे तो A तो इदर होगा 3 स्क्वायर प्लस A B 3 A स्क्वायर प्लस A B यहाँ पे बिल्कुल सही उतर होने वाला है तो यहाँ पे देखिए इसमें से कोई भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे 3 A स्क्वायर आएगा प्लस A B यहाँ इसका बिल्कुल सही उतर होगा साथवा आठो प्रसंदे रखा है 3 A स्क्वायर जोड 5 B और 5 A प्लस 3 B का योगफल क्या होगा हमें जोड़ देना है तो देखिए समान पदों को देखिए यहाँ पे 3 के साथ भी A है 5 के भी साथ A है तो 3 और 5 दोनों को जोड़िए तो 3 और 5 आठ हो गया A स्क्वायर और A स्क्वायर ठीक है A स्क्वायर और यहाँ पे A है क्या यहाँ जोड़ेगा बताइए सभी यहाँ पर भी a square कर लेते हैं अब यहाँ सही है 3a square और 5a square तो 8a square हो गया प्लस 5b और 3b 5 और 3 8b तो यहाँ पर जो a के साथ square था वा छूट गया था यहाँ पर 5a square होना चाहिए तब ही तो समान पर जुड़ेगा तो 3a square और 5a square को जोड़े तो 8a square आया 5b और 3b को जोड़े तो 8b आया तो 8a square प्लस 8b यानि विकल्प a सही होगा आठवा परस्न दे रखा है यहाँ पर x square जोड़ 5 का मान क्या होगा यहाँ एक्स बराबर 7 है यहाँ एक्स का मान आपको यहाँ 7 लेना है तो x square प्लस 5 का मान क्या होगा x के जगा हमें क्या रखेंगे 7 तो 7 का square प्लस 5 7,7,49 49 प्लस 5 49 और 5 को जोड़े तो आएगा 54, विकल्प a सही है क्या सही है पिच्चा विकल्प a सही है अंतिम परस्न दे रखा है कि यदि एक आयत के लंबाई और छोड़ाई 3 a तथा 2 b यानि लंबाई 3 a और छोड़ाई 2 b हो तो आयत का छेदरफल क्या होगा 3 a लंबाई है और छोड़ाई 2 b है यह देखिए आयत हम पहले बना लेते है यहाँ एक आयत है मानिए इसके लंबाई दे रखा है कि 3 a है ठीक है चोड़ाई दे रखा है कि 2 b है तो आयत का छेदरफल क्या होगा बच्चों आयत का छेदरफल होता है l into b यह लंबाई गुने चोड़ाई लंबाई दे रखा है 3 a और चोड़ाई दे रखा है 2 b 3 a और 2 b की गुना किजिए 3 दुनी 6 a b 6 a b विकल्फ a सही है तो बताईए आप लोगों को 10 में से कितने सही हुए और कितने बच्चों ने अभी जा करके जल्दी से भारत्वस क्लासेश टेलिगराम चैनल को जोइन किया तो बच्चा वीडियो को लाइक से जरूर कीजिएगा इसी परकार हम आपकी सांदार्ट त्यारी करवाएंगे और याद रखिए कि कल आप सभी के लिए महा महरातन कलास होने वाली एकदम अच्छे से रिविजन करेंगे उससे उस वीडियो को देखने के बाद एक भी प्रसन आपका बाहर से नहीं आएगा तो इस वीडियो को जरूर देखेगा धन्यवाद